Hello everyone, welcome to new new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि मैं आपको आज ऐसी पांच हैबिट्स बताने वाला हूं जो अक्सर CAT toppers के अंदर देखी गई है। ओवर the years हमने इतने सारे बच्चों को पढ़ाया है एंड जो इनमें से टॉपर्स बन के निकले हैं उनसे एक वाइड डिस्कशन करने के बाद ये कुछ बातें पता लगी कि कुछ पांच हैबिट्स थी जो ऑलमोस्ट हर बच्चे के अंदर कॉमन थी, जो कि टॉप टॉपर रहा है, जिसको उसकी ड्रीम परसेंटाइल मिली है। तो कौन-कौन सी पांच हैबिट्स है आज की वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूं कि अगर आप ये हैबिट्स अडॉप्ट कर लेते हो तो श्योरली आपकी परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would request you channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि आपको ऐसी सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। एंड प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना। हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन। इसके ऊपर हम डेली बेसिस पे बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट पोस्ट करते हैं। यहाँ पे आपको न्यू वर्ड्स, एग्जाम की अपडेट्स और ये सारी अपडेट्स मिलती रहती है, तो प्लीज इसको जरूर फॉलो कर लेना। तो फ्रेंड्स अगर मैं सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बात करूं तो जो सबसे पहली हैबिट है वो है आपकी प्रायोरिटी आपकी सेट करना या अपनी प्रायोरिटीज को बिल्कुल स्ट्रेट करना। क्योंकि सबसे पहले आपको कंप्लीट नॉलेज होनी चाहिए कि आपको क्या अचीव करना है, ठीक है, एंड उसके बाद उसके अंदर कितना एफर्ट लगने वाला है। एक बार जब आपको ये क्लैरिटी हो जाएगी कि आपको क्या अचीव करना है, क्या आपको एक्चुअली में चाहिए और उसके अंदर कितना एफर्ट लगने वाला है, तो ऑटोमेटिकली आपकी जो प्रायोरिटीज है वो सेट हो जाएंगी। अब होता क्या है, बच्चे जब कैट की प्रिपरेशन शुरू करते हैं तो पहले कुछ इनिशियल वीक्स या मंथ्स के अंदर तो वो बहुत मोटिवेटेड होते हैं, but over the next few weeks और मंथ्स के अंदर वो अपनी प्रायोरिटी से ड्रिफ्ट अवे हो जाते हैं। उनकी जो प्रायोरिटीज होती है उनकी स्टडीज को छोड़ के बाकी सारी चीजें हो जाती है, घूमना फिरना, सोशलाइज करना, ऐश करना, नेटफ्लिक्स देखना और ये सारी चीजें। लेकिन जो टॉपर्स रहे हैं उनके अंदर ये बात हमेशा देखी गई है कि उनकी प्रायोरिटी डे वन से लेके और डी डे तक, जब तक कैट का एग्जाम नहीं हो जाता, उनकी प्रायोरिटी उनकी प्रिपरेशन ही रहती है। उससे वो बहुत इजीली ड्रिफ्ट नहीं होते हैं और अपना फोकस बिल्कुल मेंटेन करके रखते हैं कि हाँ ये हमारी ड्रीम परसेंटाइल है और इतना एफर्ट हम डालेंगे और इतनी हम मेहनत करेंगे। सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये आपको करना ही पड़ेगा। अगर आपने एटलीस्ट एक साल के लिए जो आपकी कैट की प्रिपरेशन का ईयर है उसके अंदर आपने अपनी प्रायोरिटीज सेट नहीं करी, तब तक आपको आपकी ड्रीम परसेंटाइल नहीं मिल सकती। नेक्स्ट है develop a habit of studying.
अब बहुत जरूरी है फ्रेंड्स, एक एनोलॉजी के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं कि मैं हैबिट के बारे में क्यों कह रहा हूं, क्योंकि एक जनरल हैबिट के बारे में बात करते हैं। क्या आपने कभी किसी को ऐसा सुना है कि यार मुझे सोने के लिए यार फट, कभी टाइम नहीं मिल पाता, यार मैं ना सो नहीं पाता, मेरी हैबिट नहीं है, या यार मुझे खाना खाने की प्रैक्टिस करनी है, यार मेरी ना वो हैबिट नहीं है, या मुझे यार अपने दांत ब्रश करने की हैबिट नहीं है, मुझे वो सीखना है, उसके लिए मैं टाइम नहीं निकाल पाता। तो क्या आपने ऐसे लेम एक्सक्यूजेस कभी किसी से सुने? नहीं सुने होंगे, और सुने भी होंगे तो बिल्कुल लेम है। तो इसी तरह जैसे ये सारी चीजें आपके डे का पार्ट है, ये आप करते हो because ये आपकी हैबिट है, उसी तरह स्टडीज को आपको अपनी हैबिट बनाना पड़ेगा। जब तक आप इसको एक बिटर पिल समझते रहोगे, यानी कि जब तक आप इसको एक कड़वी दवाई समझते रहोगे, तब तक आप इससे दूर भागते रहोगे। अगर आपको अपना एग्जाम निकालना है तो आपको इसको बिटर पिल नहीं समझना, आपको इसको एक पिल समझना है, एक मेडिसिन समझना है जो आपको कंसिस्टेंटली लेनी है। मॉर्निंग, आफ्टरनून, इवनिंग, जब भी आपके पास टाइम है उस समय आपको पढ़ाई करनी है एंड कंसिस्टेंटली करनी है। ऐसा नहीं है आज करी फिर चार दिन नहीं करी, फिर पांच दिन करी फिर मॉक नहीं दिया, ऐसा नहीं होगा। तो जब तक आप अपनी हैबिट इनकलकेट नहीं करोगे तब तक नहीं होगा। क्योंकि एक और एग्जाम्पल से आपको समझाता हूं। क्या आपने कभी किसी टॉप क्रिकेटर को, फॉर एग्जाम्पल अगर हम विराट कोहली का एग्जाम्पल ले ले, क्या आपने कभी विराट कोहली को ये कहते सुना है कि यार I hate practice, मुझे प्रैक्टिस करना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, मैं सीधा जाके मैच में परफॉर्म करूंगा? या आपने कभी मेसी को यह बोलते सुना है कि मैं प्रैक्टिस नहीं करूंगा, मैं सीधा जाके मैच के अंदर गोल मारूंगा? नहीं, वो नेट्स के अंदर बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करते हैं, जबकि उनकी गेम ऑलरेडी बहुत अच्छी है, तब भी वो बहुत प्रैक्टिस करते हैं। उसी तरह आपको एक हैबिट डेवलप करनी है पढ़ाई करने की और प्रैक्टिस करने की, उससे आपकी जो कंसिस्टेंसी बिल्ड हो जाएगी, उससे आपकी प्रिपरेशन बहुत सॉलिड हो जाएगी। नेक्स्ट है friends, power of discipline, avoiding distractions. तो एक चीज जो कॉमन देखी गई है टॉपर्स के अंदर और अचीवर्स के अंदर, वो ये होती है कि वो बहुत ज्यादा डिसिप्लिन्ड होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक टाइम एक बच्चे ने मुझसे पूछा था कि सर अगर मैं अगले 20 दिन के अंदर 10 मॉक दे दूंगा तो मेरी परसेंटाइल कितनी इंप्रूव हो जाएगी? I said काफी अच्छी इंप्रूव हो जाएगी अगर आप एनालिसिस करोगे। तो उसने कहा ठीक है सर, मैं आपको 20 दिन के बाद मैसेज करूंगा। एंड 20 दिन के बाद मैंने देखा उसका पोर्टल ओपन करके कि कितने टेस्ट उसने दिए थे, तो उसने 10 में से सिर्फ और सिर्फ एक टेस्ट दिया था, उसके बाद कभी कोई टेस्ट ही नहीं दिया। क्यों? कभी वो डिसिप्लिन ही नहीं बन पाया, कभी वो कंसिस्टेंसी नहीं बन पाई, तो कभी वो रिजल्ट भी नहीं आया। तो आपको अपनी एक डिसिप्लिन मेंटेन करना पड़ेगा, खासकर दो चीजों में, एक तो आपकी अपनी स्टडीज के अंदर और दूसरा उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके मॉक्स के अंदर। अगर आपने मॉक्स के अंदर एक डिसिप्लिन मेंटेन नहीं किया, मॉक्स के अंदर कॉन्स्टेंटली उसको नहीं दिया, तो आपको आपके गोल्स और अकम्प्लिशमेंट्स को रीच करने में एक बहुत बड़ा चैलेंज आएगा। और अक्सर यही टॉपर्स के अंदर देखा गया है कि एक हैबिट उनकी बहुत स्ट्रांग होती है, वो होती है उनकी डिसिप्लिन की। ना वो अपनी कभी स्टडीज मिस करते, ना वो अपनी क्लासेस मिस करते, और ना ही वो कभी अपने मॉक्स मिस करते। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, बिल्डिंग एक्यूरेसी। अब एक्यूरेसी की क्या इंपॉर्टेंस होती है किसी भी एप्टीट्यूड एग्जाम के अंदर, वो आपको उसका रिजल्ट देख के पता लग सकती है। अब अगर हम CAT exam के बारे में बात करें तो CAT exam ये नहीं कहता कि भाई आपको सब कुछ करना है। जो CAT toppers के अंदर एक चीज देखी गई है कि वो अपनी एक्यूरेसी के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस करते हैं, क्योंकि उनको पता है अगर इस एग्जाम के अंदर उनको अपनी ड्रीम परसेंटाइल लेके आनी है तो उसके लिए एक ही चीज वर्क करेगी, एक्यूरेसी, और वो भी टाइम लिमिट के अंदर, यानी कि विद इन टाइम लिमिट आपको एक्यूरेटली क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, बिकॉज एक्यूरेसी के बिना आपकी परसेंटाइल नहीं आ सकती, आपका स्कोर नहीं आ सकता। तो प्लीज जब भी आप अपनी प्रैक्टिस कर रहे हो, जब भी आप मॉक्स दे रहे हो, जब भी आप क्लासेस अटेंड कर रहे हो, एक चीज पे आपको बहुत ज्यादा फोकस करना है अपनी प्रिपरेशन के अंदर, वो है आपकी एक्यूरेसी। और जब जब आपकी एक्यूरेसी नहीं आए, आपको सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करना है कि वो क्या रीजंस है जिसकी वजह से मेरी एक्यूरेसी नहीं आ रही, क्या मेरे कॉन्सेप्ट्स वीक है, क्या मेरे फॉर्मूला वीक है, क्या मेरे बेसिक्स वीक है, क्या मेरी अप्रोच गलत है, क्या मैं घबरा जाता हूं टाइमर देख के। इन सब चीजों से आपको ओवरकम करना पड़ेगा तो आपकी एक्यूरेसी बिल्ड होनी शुरू हो जाएगी। And last but not the least, self awareness. तो फ्रेंड्स, अगर हम क्या किसी टॉपर के बारे में अगर बात करें तो क्या वो हर टॉपिक और हर सेक्शन के अंदर बिल्कुल ऑसम होता है? ऐसा नहीं है। टॉपर की भी वीकनेसेस होती हैं, लेकिन एक जो बहुत अच्छी बात होती है टॉपर की कि उसको एक सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाता है। रीजन बीइंग क्योंकि उसको अपनी वीकनेसेस का पता होता है एंड उसने उसके ऊपर काम किया होता है, या उसको पता होता है कि उसको कैसे उस वीकनेस को एक्चुअली चैलेंज करना है। सो सेल्फ अवेयरनेस बहुत ज्यादा जरूरी है। आपको बाय योर सेकंड और थर्ड मॉक ये बात का बिल्कुल क्लैरिटी होनी चाहिए कि ये ये मेरे स्ट्रॉन्ग एरियाज हैं, ये ये मेरे वीक एरियाज हैं, और अब मुझे अगले कुछ फ्यू वीक्स और मंथ्स अपने वीक एरियाज के ऊपर कैसे काम करना है। जब आपकी वीकनेसेस आपकी स्ट्रेंथ्स बननी शुरू हो जाएंगी या आपकी वीकनेसेस ओवरकम होनी शुरू हो जाएगी तो आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस भी बहुत ज्यादा डेवलप हो जाएगा। क्योंकि यार मैं फिर दोबारा अगर आपको एक बात बताऊं, आपको सारे के सारे CAT exam के अंदर सारे के सारे क्वेश्चंस नहीं करने हैं। इवन इनफैक्ट अगर आप 50 टू 60% क्वेश्चंस विद एक्यूरेसी करते हो तो भी आपको आपकी ड्रीम परसेंटाइल मिल जाती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम किसी भी एक अगेन एक क्रिकेटर का एग्जाम्पल लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर वो कभी सेंचुरी बनाता है तो क्या वो हर बॉल पे चौका छक्का मारता है? नहीं, कम से कम 30-40 बॉल्स तो वो डॉट छोड़ देता है, बाकी 25-30 बॉल्स के ऊपर वो सिंगल्स लेता है और बाकी बॉलों पे वो बाउंड्रीज हिट करता है। तो उसी तरह आपको अपनी अप्रोच रखनी है सारे क्वेश्चंस आपको नहीं करने हैं, जो डिफिकल्ट और कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस है वो आपको छोड़ने हैं, जो अटेम्प्टेबल क्वेश्चंस है वो आपको अटेम्प्ट करने हैं और विद एक्यूरेसी के साथ करने हैं। अगर ये सारी जो टिप्स और हैबिट्स जो CAT toppers की रही हैं, अगर ये आप अपने अंदर इनकलकेट कर लेते हो तो श्योरली आपकी भी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी मॉक्स और एग्जाम्स के अंदर निकल के आएगी। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर। आई होप ये पांच हैबिट्स के बारे में अब आपको बिल्कुल क्लैरिटी है और आप, आप इनके ऊपर वर्क करोगे। प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना। अगर आपको कोई पेनड्राइव कोर्स के अंदर एनरोल करना है तो ये हमारी वेबसाइट है, और अगर आपका कोई डाउट है तो आप हमें व्हाट्सएप या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.